हेलो फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा, जय माता दी, जय श्री श्याम। कैसे हो दोस्तों आप सभी? आशा करती हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। प्रार्थना करूँगी ईश्वर से कि आपको हमेशा खुश रखें। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि ईश्वर ने आपके भाग्य में क्या लिखा है जो अगले कुछ घंटों में अचानक से आपको मिलने वाला है। तो देख लेते हैं, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, वीडियो को शेयर करना ना भूलें। तो चलिए शुरुआत करेंगे बिना किसी देरी के हर हर महादेव का नाम लेकर। स्क्रीन पर तीन नंबर दिखाई दे रहे होंगे तीनों कलश पर। फर्स्ट नंबर फर्स्ट कलश डबल थ्री, सेकंड नंबर सेकंड कलश डबल फाइव, थर्ड नंबर थर्ड कलश डबल एन। इन तीनों में से जो भी नंबर आपका पसंदीदा हो, जो लकी नंबर हो, जो आपको अपनी तरफ अट्रैक्ट करे, जो आपको अच्छा लगता हो, उस नंबर को चूज़ कर लें। उसके बाद हम देखेंगे कि आखिर आपके जीवन में क्या लिखा है, क्या होने वाला है। तो चलिए फर्स्ट नंबर जिन्होंने भी चूज़ करा है, यानी कि डबल थ्री जिन्होंने चूज़ करा है, देख लेते हैं ईश्वर ने आपके भाग्य में क्या लिखा है जो कि अचानक से आपको मिलने वाला है। क्या कह रहे हैं ईश्वर, क्या होने वाला है, किस तरह से आपकी लाइफ में चेंजेस आने वाले हैं जिनका आपको समझना होगा, आखिर क्या हो रहा है आपकी ज़िंदगी में। तो चलिए, हर एक काम पर बारीकी से ध्यान देना होगा, काम पर कंसंट्रेशन बढ़ाने की कोशिश करनी होगी। आपके पास बहुत सारे अवसर आने वाले हैं जो आपकी ज़िंदगी को पूरी तरह से पलट सकते हैं, जो आपकी लाइफ को पूरी तरह से चेंज कर सकते हैं। तो कुछ ऐसा समय आपके जीवन में आने वाला है, लेकिन चुनाव करते समय आपको ध्यानपूर्वक निर्णय लेने की ज़रूरत होगी। समय पूरी तरह से आपके पक्ष में दिखाई दे रहा है। अहंकार आपका बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। ईगो है जो कहीं ना कहीं आपको दिक्कत दे सकता है। अपने विचार और नकारात्मक भावनाओं पर नियंत्रण बनाना आपके लिए ज़रूरी होगा। लोगों के साथ बातचीत को आप सीमित रखें, जितना हो सके लोगों से बातचीत करते समय थोड़ा सा अपने शब्दों का चयन सोच समझ कर करें। जिस भी जगह आप काम कर रहे हैं, जहाँ पर भी आप फ़िलहाल वर्क कर रहे हैं, वहाँ आपके प्रमोशन के योग जल्द ही बनेंगे और बहुत जल्दी आपके जीवन में बहुत बड़ा बदलाव आप महसूस करेंगे। रिलेशनशिप संबंधी बातों में यदि आप बदलाव करना चाहते हैं तो पुरानी बातों को भूलकर आपको नई शुरुआत करनी होगी। नई शुरुआत आपकी ज़िंदगी को बदल कर रख देगी। बड़े निर्णय लेने से पहले सही गलत में परख करना बहुत ज़रूरी है। आपको जो जानकारी प्राप्त है उसका इस्तेमाल करके अपनी समस्या को सुलझाना आपके लिए संभव होगा। भावनाओं का प्रभाव बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, लेकिन किसी व्यक्ति के सामने अपने विचारों को प्रकट करना आपको थोड़ा मुश्किल लग रहा है, तो टेंशन फ्री रहें। अगर किसी के लिए आपके मन में कोई विचार चल रहा है, कुछ कहना चाहते हैं, तो बिल्कुल आप टेंशन फ्री होकर के कहें जो भी आपके मन में बात है।
बाकी बहुत जल्दी आपके जीवन में खुशियाँ आने वाली। काफ़ी टाइम से आप सोच रहे थे कि वर्क होगा या नहीं होगा, ये काम होगा या नहीं होगा, वो वर्क होने वाला है, वो खुशियाँ आपके दरवाजे पर आने वाली हैं। आपका भाग्य बहुत उज्जवल है, बहुत जल्दी आपके जीवन में खुशियाँ आने वाली है, बहुत जल्द आपकी लाइफ में परिवर्तन होने वाला है, काफ़ी कुछ चेंजेस आपकी लाइफ में होने वाला है, एक प्लेटफॉर्म आपको मिलने वाला है जो आपकी लाइफ को पूरी तरह से बदल देगा। तो ये चेंजेस आपको सबसे पहले तो ध्यान रखने होंगे, ये कुछ चीज़ें हैं जो आपको समझनी होगी। तो टेंशन फ्री रहें, एंजॉय करें अपनी लाइफ को, जितना हो सके अपने आप में आपको सोचने की ज़रूरत है, आपको समझने की ज़रूरत है, ठीक है, पॉजिटिव रहें। चलिए अब हम बात कर लेते हैं सेकंड नंबर की, यानी कि डबल फाइव जिन्होंने भी चूज़ करा है उनके लिए देख लेते हैं आपके भाग्य में क्या लिखा है, क्या कह रहे हैं ईश्वर और क्या करियर में बदलाव करने की देखिए सबसे पहले तो ज़रूरत दिखाई दे रही है आपको। सबसे पहला कार्ड ही ओपन हुआ है जो बता रहा है कि अगर करियर में आप कुछ बदलाव करने की कोशिश कर रहे हैं, कुछ माइंड में चल रहा है कि ये कर लें या वो कर लें, तो वो आप कर सकते हैं, क्योंकि करियर में बहुत सारे अवसर अब आपको मिलने वाले हैं। कम मेहनत में काफ़ी ज़्यादा मुनाफा आप कमाने वाले हैं। जितनी मेहनत आप नहीं करेंगे उससे कई गुना आपको प्रॉफिट होने वाला है। व्यक्तिगत जीवन में आगे बढ़ने की कोशिश भी आप करेंगे। जो भी निर्णय आप ले रहे हैं उस निर्णय को अन्य लोगों को समझाना थोड़ा मुश्किल लगेगा। जो बातें आपको सही लग रही हैं उस पर टिके रहने की कोशिश करें। किसी नए व्यक्ति के साथ जुड़ने के कारण मन को प्रसन्नता प्राप्त होगी। साथ में आपके अंदर बढ़ रहा अकेलापन भी दूर होगा। आपके स्वभाव में आ रहे बदलाव के कारण हर एक बात को नए नज़रिए से देखना आपके लिए संभव होगा। तो टेंशन ना लें, समय पूरी तरह से आपके पक्ष में है और जो भी बिजनेस कर रहे हैं वो कायदे कानून को जान करके फिर शुरुआत करें नए काम की तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। और दूसरों के द्वारा बोली गई बातों के कारण थोड़ी सी आपको तकलीफ़ होगी। कहीं ना कहीं लोगों के कठोर शब्द आपको चुभ सकते हैं, आलोचनाएं आपको चुभ सकती हैं, तो आपको टेंशन नहीं लेना है। व्यक्तिगत बातों में जो भी रुकावटें महसूस हो रही है उन्हें दूर करने के लिए कोई व्यक्ति होगा तो वो आपकी मदद करेगा। पैसों से संबंधित तनाव रहेगा, तनाव में आकर कोई भी गलत निर्णय बिल्कुल ना लें। अचानक से बड़ी खरीदारी के बारे में आपके द्वारा सोच विचार किया जाएगा, इसमें अमल में लाने के लिए अन्य लोगों का मार्गदर्शन और सहयोग भी आपको मिलेगा। बड़ी मात्रा में निवेश करना आपके लिए संभव होगा। अभी जो प्रगति आपको प्राप्त हो रही है उस पर आप ध्यान देते रहें। पुराने विवादों को दूर करके नए तरीके से काम करने की कोशिश करें। समय पूरी तरह से आपके पक्ष में है क्योंकि भाग्य को बहुत बड़ा बल मिलने वाला है। आपकी सोच, आपकी थिंकिंग आपके जीवन में परिवर्तन करने वाली है और यही आपकी लाइफ की स्ट्रॉन्ग फीलिंग होगी। जी हाँ, काफ़ी कुछ चेंजेस आपके जीवन में आने वाले हैं। आपकी सोच की वजह से जो आपकी ज़रूरतें हैं वो पूरी होने वाली है। आपका इनकम स्रोत जो है वो बढ़ने वाला है। तो काफ़ी कुछ चेंजेस आपके जीवन में आने वाला है, तो उन चेंजेस को आप एक्सेप्ट करें।
जीवन में आगे बढ़े और हमेशा वही कार्य करें जो आपका दिल जिसमें गवा दे या जो आपको पसंद हो, जिसमें आपको इंटरेस्ट हो, वही कार्य आप करें और हमेशा आगे बढ़ने की कोशिश करें। लाइफ में कभी भी किसी का दिल ना दुखे आपकी बातों की वजह से, आपके वर्क की वजह से, ये बात आप हमेशा ध्यान रखें। अगर किसी का दिल रोक रहा है, किसी को कोई बात चुभ रही है, तो कहीं ना कहीं वो परेशानी का कारण हो सकती है। तो इन चीज़ों पर विशेष आप फोकस बनाए रखें। जीवन में हर वक्त आगे बढ़ने की कोशिश आपको करते रहना चाहिए और यही बहुत ज़रूरी है। चलिए अब थर्ड नंबर की बात कर लेते हैं। डबल एट या थर्ड नंबर का कलर्स जिन्होंने भी चूज़ करा है, देख लेते हैं ईश्वर आपके लिए क्या कह रहे हैं, क्या लिखा है आपके भाग्य में, टेरो कार्ड क्या बता रहे हैं आपके लिए। तो देखिए, सबसे पहले आ, ये चीज़ कहना चाहूँगी कि बहुत जल्दी जीवन में आप आगे बढ़ने की सोच रहे हैं, आप छलांग लगाने की सोच रहे हैं, आप सोच रहे हैं कि इनकम में इस तरह से ग्रोथ हो जाए कि आपके सारे सपने पूरे हो जाए, तो वो चीज़ ज़रूर होगी। जीवन में हमेशा आप आगे ही बढ़ेंगे, लाइफ में कभी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, तो टेंशन फ्री रहें, आगे बढ़ने की कोशिश करें और जो होता है अच्छे के लिए होता है, ये चीज़ अगर आप माइंड में सेट कर लेंगे, थोड़ा पॉजिटिव होने की कोशिश आपको करनी होगी। कभी-कभी क्या आता है कि विपरीत परिस्थिति में आप बहुत ज़्यादा नेगेटिव हो जाते हैं, जो आपको कहीं ना कहीं परेशान करती है ये चीज़ें, यही चीज़ें आपके लिए सबसे बड़ी दिक्कत खड़ी कर देती हैं। तो आपको नेगेटिव नहीं होना है किसी भी एंगल से, आपको हमेशा पॉजिटिव होना और हमेशा इन चीज़ों का ध्यान रखना है कि ईश्वर की कृपा आपके ऊपर बनी हुई है। अगर आप पॉजिटिव रहेंगे, महिलाओं का सम्मान करेंगे, सभी के साथ अच्छे से पेश आएंगे, अपने रिश्ते में ईमानदारी रखेंगे, तो ईश्वर का सपोर्ट आपको ज़रूर मिलेगा। लेकिन अगर आप अपने रिश्तों में ईमानदारी नहीं रख रहे हैं तो आपको सपोर्ट नहीं मिल पाएगा, ठीक है। बाकी बहुत अच्छा समय आपके जीवन में शुरू हो चुका है, काफ़ी अच्छे प्लेटफॉर्म आपको मिलने वाले, काफ़ी जल्दी आप अपनी मेंटेलिटी आप जल्दी क्रिएट करने वाले हैं, मतलब आप बहुत जल्दी स्ट्रॉन्ग होने वाले हैं, पॉजिटिव होने वाले हैं। तो बिल्कुल टेंशन ना लें, लाइफ में हमेशा आगे बढ़ें, सोच अपनी अच्छी रखें, पॉजिटिव रखें और भाग्य को बल अब आपके मिलने वाला है, क्योंकि पॉजिटिव थॉट ही आपको जीवन में आगे बढ़ाने वाली है। कभी किसी का बुरा ना सोचें तो ऑटोमेटिक आपके भाग्य में खुशखबरियाँ आपको जो बाकी है, जो पेंडिंग चल रही है, जी हाँ पेंडिंग चल रही है, मतलब आपको मिलने वाली है पर मिल नहीं रही है। क्यों? क्योंकि आपके भाग्य को कोई बल नहीं मिल रहा है और बल अब मिलने वाला है। ये बल जैसे ही मिलेगा वैसे ही जीवन में आपके उछाल आएगा और वैसे ही आप लाइफ में आगे बढ़ेंगे। तो आगे बढ़ने के लिए आपको कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है, गुस्से पर कंट्रोल रखना है, आवेश में आकर के कोई ऐसी बात नहीं करनी है जिससे कि किसी को बुरा लग जाए। और एक चीज़ का विशेष ध्यान रखना है कि कभी भी किसी से बात करते समय शब्दों का चयन बहुत ही सोच समझ कर करना है, क्योंकि तीर से निकला कमान और मुंह से निकले गए शब्द आप कभी वापस नहीं ले सकते। और एक बार अगर किसी इंसान के मन में वो बातें चुभ गई, मतलब वो चुभ गई, ठीक है। ये चीज़ विशेष ध्यान रखिएगा। और इसी के साथ लोगों से कंपैरिजन्स करना छोड़ दीजिए कि उसके पास ये है, उसके पास वो है, हमारे पास ये नहीं, हमें भी ये करना चाहिए, हम भी वो धंधा कर ले तो हम आगे बढ़ जाएंगे।
सभी की किस्मत की बात रहती है, सभी के भाग्य का रहता है, आपकी किस्मत में क्या लिखा, उनकी किस्मत में क्या लिखा है। अपने भाग्य पर बल देने पर ध्यान दें। भाग्य को बल कब मिलेगा? जब आपकी सोच पॉजिटिव होगी, जब आप अच्छा सोचोगे, ठीक है। तो वीडियो अच्छी लगी हो प्लीज़ लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और वीडियो को शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी, हर हर महादेव।